पूरु विदेश मंत्री और विजेपी की वरिष्ट निता सुस्मा स्वराज का निधन हो गया। 66 साल की उम्र में सुस्मा स्वराज ने दिल्ली के एम्स में अंतिम सास ली। वो पिछले काफी दिनों से बिमार चल रही थी बदा दे कि उनका किड्नी ट्रांस्प्लांट भी हुआ था और बिमारी की वज़े से मोधी सरकार के दोबारा सत्ता में आने पर भी उन्होंने मंत्री पद देने से मना कर दिया था। दोहजार उन्नीस में विदीसा से उन्होंने दोबारा चुनाव भी नहीं लड़ा था। सुस्मा स्वराज उन चंद महिलाओं में हैं जिनोंने भारती राजनीती में अपना बहुत बड़ा योगदान दिया और लंबे समय तक राजनीती में सक्री रही। आपको दादें सुस्मा स्वराज का जन्व 14 फरवरी 1952 में अंबाला में हुआ था। सुस्मा स्वराज के पिता स्री हर्देव शर्मारास्टी और स्वमसेवक संग के प्रमुक सदस्य थे। जिस वज़र से सुस्मा स्वराज ने अपने आसपास संग और राजनीती का असर शुरू से देखा। इन्होंने राजनीती विज्ञान और संस्कृत जैसे प्रमुक विश्यों से अंबाला चावनी के SD कॉलेज से स्नातक की उपाधी प्राप्त की थी। सुस्मा स्वराज ने चंडीगण में पंजाब विश्विद्याले से कानून विभाग से LLB की डिगरी हासिल की। 1970 में इन्होंने अंबाला चावनी के SD कॉलेज से सर्वस्रेश छात्रा का पुरुसकार भी प्राप्त किया था। आपको दादे 1977 में सुस्मा स्वराज सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंतरी बनी थी। उस समय उनकी आयू 25 वर्स थी। 1996 में अटल विहारी वाजपे के नित्रत्व में 13 दिन की सरकार के दोरान इन्होंने सूचना और प्रसारण के केंदरी कैबिनेट मंतरी के रूप में लोकसभावारता के लाइप प्रसारण का एक क्रांती कारी कदम उठाया था। आपको दादें सुस्मा सुराज ने 13 जुलाई 1975 को भारत के सर्वोच नियाले के एक वरिष्ट वकील स्री सुराज कौशल जोकी एक क्रिमनल लॉयर थे से विवा किया था। सुराज कौशल 1990 में देश के सबसे कम उम्र के राजपाल बने थे। आपको दादें सुस्मा सुराज की एक बेटी है जिसका नाम बासूरी है जिन्नोंने ऑक्सपोर्ड यूनिवर्सिटी से स्तना तक किया है और इस समय लंदन में वकालत कर रही है। सुस्मा सुराज की राजनितिक जीवन की प्रमुक उपलब्धियों की बात करें तो 1977 में जब वो 25 साल की थी तब वो भारत की सबसे कम उम्र की कैबिनट मंतरी बनी थी। 1989 में 27 साल की उम्र में वो हर्याना में जन्ता पार्टी की राज अध्यक्ष बनी थी। सुस्मा सुराज को राश्टी अस्तर की राजनितिक पार्टी की पहली महिला प्रवक्ता होने का भी गौरव प्राप्त है। सुस्मा सुराज विपक्ष की पहली नेता भी बनी थी। और तब इनों ने श्री लालकृष आडवानी के बाद ये प्रद ग्रहन किया था। 26 मई 2014 को सुस्मा स्वराज भारत सरकार में विदेश मामलों की केंद्रिय मंत्री बनी। 30 दिसंबर 2000 से 29 जनवरी 2003 तक इनों ने सूचनायम प्रसारण मंत्री की पत पर सेवा की। 29 जनवरी 2003 से 22 मई 2004 तक वे स्वास्तो परिवार कनल्यान मंत्री तथा संसदिय मामलों की मंत्री रही। 16 मई 2009 को सुस्मा स्वराज को छटी बार पंद्रवी लोकसभा की सदस्री के रूप में चुना गया था। वे लोकसभा में 3 जून 2009 में विपक्ष की उपनेता बनी। 21 दिसंबर 2009 को सुस्मा स्वराज विपक्ष की पहली नेता बनी थी। तब इनों ने श्री लाल कृष्ट आडवानी के बाद ये पद ग्रहन किया था। 26 मई 2014 को सुस्मा स्वराज भारत सरकार में विदेश मामलों की मंत्री बनी थी। 2019 लोकसभा में सुस्मा स्वराज ने चुनाव लड़ने से मना कर दिया था। स्वासकारनों को लेकर सुस्मा स्वराज ने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया था। और अखिरकार 6 अगस्त 2019 को 67 साल की उम्र में दिल का दोरा पढ़ने से सुस्मा सुराज का दिल्ली के एम्स में निधन हो गया।